नमस्कार दोस्तों स्पागत है आपका पीके नियूस पर दोस्तों उत्तर प्रिदेश के अमेठी जिले से एक चोका देने वाला मामला सामने आया है अमेठी जन्पद में बुध्वार देर शाम पियारवी को सूचना मिली कि एक बैग के अंदर सामान के साथ साथ एक बच्चा भी कोई अंजान शक्स छोड़ कर चला गया है दरसल उत्तर प्रिदेश के अमेठी के मुन्शी गंज छेतर के त्री लोग पूरी इलाके में पुलिस ने बैग में रखे एक बच्चे को बरामत किया है जब बैग से रोने की आवाज आने लगी तो आसपास के लोग वहाँ पर इकठे हुए और इसकी सूचना तूरंथ पुलिस को दी गई पुलिस जांच में या जानकारी सामने आई कि बैग के अंदर पांच महीने का बच्चा था इसके साथ ही बैग में कुछ सर्दियों के कपड़े और पांच हजार रुपए के साथ अन्यचीजे भी रखी हुई थी इसके साथ एक पत्र भी रखा हुआ था ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि इस बच्चे के पिता ने ही यह पत्र लिखा है आपको बता दें कि जब कॉलर ने इस बैग की सूचना यूपी 112 को दी तब मौके पर पियारवी 27 असी राकेश कुमार सरोज और चालक उमेश दुबे कोतवाली मुन्शी गंज छेतर के त्रिलोगपूर आनन दोजा के आवाज के पास पहुचे जहां पर किसी अज्यात व्यक्ती ने त्रिलोगपूर के भगवान दीन का पूर्वा गाउं में एक नवजात को थेले में भर कर छोड़ कर चला गया था इस बैग को पुलिस ने लोगों के सामने खोला तो बच्चे के साथ ही कुछ गर्म कपड़े दवा 5,000 रुपे के साथ एक पत्र मिला इस पत्र में पिता ने बच्चे को पालने वाले के लिए 5,000 रुपे महीने देने की बात लिखी थी नवजात बच्चे को बैग में छोड़कर जाने वाले पिता ने एक पत्र भी साथ में छोड़ा था जिस पत्र में यह लिखा था कि यह मेरा बेटा है इसे मैं आपके पास 6-7 महीने के लिए छोड़ रहा हूं हमने आपके बारे में बहुत अच्छा सुना है इसलिए मैं अपना बच्चा आपके पास रख रहा हूं 5000 रुपे के हिसाब से मैं आपको पैसा दूँगा आपसे हाथ जोड़कर विंती है कि कृपिया इस बच्चे को संभाल लो मेरी कुछ मजबूरी है इस बच्चे की मा नहीं है और मेरी फैमिली में इसके लिए खत्रा है इसलिए 6-7 महिने तक आप अपने पास रख लीजिए सब कुछ सही करके मैं आप से मिलकर अपने बच्चे को ले जाओंगा कोई बच्चा आपके पास छोड़कर गया है या किसी को मत बताना नहीं तो यह बात सब को पता चल जाएगी जो मेरे लिए सही नहीं होगा सब को यह बता दीजेगा यह बच्चा आपके किसी दोस्त का है जिसकी बीवी हॉस्पिटल में कोमा में है इस पत्र में आगे यह लिखा था कि अगर आपको और पैसे चाहिए तो बता दीजेगा मैं और दे दूँगा बस बच्चे को रख लीजे इसकी जिम्मेदारी लेने से डरियेगा नहीं भगवान न करें अगर कुछ होता है तो फिर मैं आपको ब्लेम नहीं करूंगा मुझे आप पर पूरा भरुसा है आपको बता दें कि इस नवजाद बच्चे को पुलिस ने सूचना देने वाले सक्स को सुपूर्द कर दिया है पुलिस इस बात का पता लगाने की कोशिस कर रही है कि आखिर यह बच्चा किसका है इस पूरी घटना की जाँच परताल में पुलिस जूटी हुई है